हेलो मेरे प्यारे बच्चों, तो कैसे हैं आप सब? आप बोल रहे होंगे बढ़िया मैम, चल रहा है बस, ठीक है, तो हम भी चला देते हैं। आज का लेक्चर जो है एल सेवन और वो है एवोल्यूशन का, जो हम चैप्टर पढ़ रहे हैं। चैप्टर फ्लो आपको पता ही है क्या क्या पढ़ना है हमें, और आज का हमारा जो लेक्चर फ्लो है वो रहेगा कृत्रिम चयन के प्रमाण। जैसे कि आपको पता है हम क्या पढ़ रहे हैं, एवोल्यूशन के प्रमाण पढ़ रहे हैं, एविडेंस पढ़ रहे हैं, जिसमें से हम जो है वो एम्ब्रियोलॉजिकल पढ़ चुके हैं और अब हम जो है कृत्रिम प्रमाण पढ़ने वाले हैं और उसके साथ एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं औद्योगिक मलिनता, ठीक है, इंडस्ट्रियल मेलानिज्म, और इसे क्या कहते हैं, आर्टिफिशियल सिलेक्शन एविडेंस, ठीक है। चलिए आ जाइए, अब क्या है स्टार्ट करते हैं कृत्रिम चयन से प्रमाण, कि हमें कृत्रिम चयन क्या है और इससे कैसे प्रमाण मिलते हैं कि जैव विकास हुआ होगा। तो सिंपल सी कहानी है। अभी तक हमने जो डेफिनेशन देखी, आपने किसकी डेफिनेशन मैम, डेफिनेशन आपने देखी प्राकृतिक चयन की, यानी कि नेचुरल सिलेक्शन, जो डार्विन ने कहा था कि प्रकृति के होने में होने वाले चेंजेस की वजह से जीव जो है वो क्या करते हैं, अपने आप में अनुकूलन करते हैं वहां रहने के लिए, और जो जीव अपने आप को अनुकूलित कर पाता है, मतलब अपने आप में चेंज कर पाता है, वही क्या करता है, प्रकृति द्वारा चयन कर लिया जाता है और उस कैरेक्टर को जनरेशन टू जनरेशन उन लक्षणों को आगे से आगे पहुंचाता है और इस प्रकार नई जाति का विकास हो जाता है, जैसे कि डायनासोर से हमारा हुआ। ये कृत्रिम चयन कहता है। अब इसमें मेन रोल किसका था, प्रकृति का था, क्योंकि वही बदल रही थी, वही चयन कर रही थी कि कौन जिएगा कौन मरेगा। लेकिन यही काम अगर मनुष्य करने लग जाए कि कौन सा कैरेक्टर आगे जाना चाहिए या कौन सा लक्षण आगे जाना चाहिए या कौन सा नहीं जाना चाहिए, तो क्या होगा, तो उस चयन को हम बोल देते हैं आर्टिफिशियल सिलेक्शन, यानी कि कृत्रिम चयन। अब ये जो है ये इस बात का प्रूफ है कि हम जो है कृत्रिम चयन करते हैं। हमें कोई भी स्पीशीज चाहिए होती है, कोई भी वैरायटी चाहिए होती है, जैसे कि आप देख रहे हो आजकल आते हैं शुगर फ्री आलू। अब आप बोलेंगे हैं शुगर फ्री आलू, हाँ शुगर फ्री। आप जो नॉर्मल आलू लाते हैं वो वाइट कलर के होते हैं और एक पर्पल आलू मिलता है बाजार में, वो होता है शुगर फ्री आलू, क्योंकि उसमें स्टार्च नहीं है, कार्बोहाइड्रेट की मात्रा बहुत कम है, पर्पल कलर का। तो हमने क्या किया, हमने आलू की वो वाली स्पीशीज से एक नई जाति बना दी, बनाई। तो जब आप एक सिंपल से आलू से एक नई जाति विकसित कर सकते हो तो प्रकृति क्या ये नहीं कर सकती? क्या प्रकृति जैव विकास नहीं कर सकती? मतलब पुरानी जाति से हमारे तक का विकास नहीं कर सकती? कर सकती है, आपसे ज्यादा पावरफुल है प्रकृति। तो यही प्रमाण जो है वो कौन देता है, कृत्रिम चयन। तो पहले बात कर लेते हैं कि प्राकृतिक चयन क्या था।
एविडेंस ऑफ आर्टिफिशियल सिलेक्शन में हम पढ़ेंगे कि जीवों के कुछ एलील अन्य की अपेक्षा उन्हें पर्यावरण के प्रति बेहतर अनुकूलित बनाकर प्रजनन व उत्तरजीविता हेतु सफल बना देते हैं। ये हमने बात की थी वही डार्विन वाले में कि जो प्रकृति में होने वाले चेंज है उसमें जो एनिमल है वो क्या होता है, अपने आप को जिंदा रखने के लिए बेहतर अनुकूलित यानी कि अडप्टिव कर लेता है, अडप्टेशन अपना लेता है, बनाकर फिर प्रजनन करता है और नई जातियों का या नए जीवों का विकास करता है। प्रकृति इन्हीं को उत्तरजीविता, उत्तरजीविता का मतलब वही सिलेक्शन करती है कि कौन आगे जाने वाला है, जो जी गया विपरीत परिस्थितियों में वही आगे जा पाएगा और उत्तरजीवी बनेगा, के अधिक अवसर प्रदान करती है तथा यही प्राकृतिक चयन कहलाता है या कहा जाता है। मनुष्य द्वारा किया गया चयन कृत्रिम चयन कहा जाता है कि अगर प्रकृति कर रही है अपने हिसाब से तो वो प्राकृतिक, और अगर मनुष्य करवा रहा है जानबूझकर तो वो कैसा चयन है, कृत्रिम चयन है। और ये इस बात का प्रूफ है कि क्या हुआ है, जैव विकास हुआ है। जैसे पादप प्रजनन व जंतु प्रजनन सिद्धांत प्राकृतिक चयन की प्रक्रिया के समान ही होता है। नॉर्मल क्या होता है, प्लांट्स प्रजनन करते हैं मतलब रिप्रोडक्शन करते हैं, मतलब एक पौधे से दूसरा बनता है, दूसरे से तीसरा बनता है, वही प्रजनन करते हैं। जंतु भी प्रजनन करते हैं, मतलब एनिमल्स भी अपनी क्या करते हैं, बच्चों को पैदा करते हैं। ये तो कौन सी प्रक्रिया है, प्राकृतिक चयन है। और वो कौन सा बच्चा पैदा करेंगे, अगर उनमें कोई ऐसा लक्षण आ गया है जो उन्हें बाहरी वातावरण में रहने के काबिल बना रहा है तो वो क्या करता है, और वो अगर स्ट्रांग है तो वो अगली पीढ़ी में जाता है और उस पीढ़ी में भी प्रदर्शित होता है, उसके जीन में अगर चेंज हो गया है। जैसे कि अगर कोई ऐसी गाय है, या हम में ही ले लो कि जनरली आपने देखा होगा कि आपके पेरेंट्स को अगर कोई ऐसा होता है कि सर्दी से बहुत दिक्कत होती है ना, साइनसिस हो जाता है उनको, है ना, बोलते हैं कि हमें जब सर्दी का मौसम आता है तो सांस लेने में दिक्कत होती है और बहुत सर्दी हो जाती है, हर थोड़े दिन में मुझे सर्दी हो जाती है मौसम चेंज करने से, लेकिन उनके बच्चों में ऐसा नहीं होता, ठीक है। अगर दोनों में से किसी में इम्यूनिटी अच्छी है, प्रतिरोधकता अच्छी है तो और वो प्रभावी है तो वो बच्चे में चली जाती है और फिर बच्चा वैसा नहीं होता, बच्चा अच्छा होगा, वो किसी भी एनवायरनमेंट को झेल लेगा। तो हमने क्या किया, अच्छे लक्षणों को आगे वाली पीढ़ी में स्थानांतरित कर दिया। और आप बोलेंगे कि नहीं बुरे भी तो होते हैं, उसको सर्दी आ सकती है, तो अगर बुरे आएंगे तो फिर वो आगे उत्तरजीविता वैसे ही नहीं कर पाएगा, वो जो लक्षण है वो धीरे धीरे अपने आप ही क्या हो जाएगा, बैक चला जाएगा, क्योंकि प्रकृति क्या करेगी, अच्छे लक्षणों को ही आगे ले जाएगी, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट जो डार्विन वाला सिद्धांत है। तो ये प्रजनन भी क्या है, एक प्राकृतिक प्रक्रिया है। अंतर केवल इतना है कि यहाँ मनुष्य स्वयं प्रकृति की भूमिका निभा रहा है, लेकिन अगर यही चीज हम करवाएं कि हम ऐसे दो लक्षणों को लें और उनमें प्रजनन करवा दें जो लक्षण हमें चाहिए, तो फिर हम क्या कर रहे हैं, प्रकृति की भूमिका निभा रहे हैं कि हम जो चाहें वो मिले। जैसे कि आ, मैंने आपको बहुत बार एग्जाम्पल दिया है कि अगर आपको किसी आ, मैंगो है कोई, है ना, मैंगो, एक मैंगो का ट्री है वो अच्छा मीठा मैंगो बता बनाता है, और दूसरा मैंगो का ट्री है जिसमें संख्या में मैंगो बहुत ज़्यादा लगते हैं, लेकिन जो मीठा वाला है उसमें संख्या में कम मैंगो लगते हैं। तो हम क्या करेंगे, अगर वो दोनों के जीन्स जो है वो सेम स्पीशीज़ के, सेम स्पीशीज़ के दोनों मैंगो के पेड़ हैं आपके पास, एक में बस मीठा आ रहा है और एक में संख्या में ज़्यादा आ रहा है, तो हमने उन दोनों जीन्स का कॉम्बिनेशन करवाया और ऐसा पेड़ या बीज बना दिया जिसमें मीठे भी आएंगे और संख्या में भी ज़्यादा आएंगे। तो ये प्रकृति ने नहीं किया, किसने किया, हमने, हमने, हमने किया। तो ऐसा चयन जो है वो कृत्रिम चयन कहलाता है। अधिक दूध देने वाली गाय भैंसों का चयन व प्रजनन तथा उनसे उत्पन्न संतति में केवल अधिक दूध देने वाली संतति के चयन की बार बार पुनरावृत्ति सिर्फ ऐसी गायों की समष्टि या पॉपुलेशन या संख्या बना देती है जो अधिक दूध देती है। हमने एक बार दो गायों और बैल में रिप्रोडक्शन करवाया, जैसे मैंगो में करवाया, एक गाय ऐसी थी जो अच्छा दूध देती थी, मतलब बहुत ज़्यादा दूध देती थी, तो हमने उसका जो है रिलेशनशिप जो है वो बैल से करवा दिया और उसका जो बच्चा हुआ हमने देखा यार वो भी बहुत ज़्यादा दूध देता है, तो फिर उसी बच्चे को हमने फिर दूसरे बैल से करवाया, तो तीसरा जो बच्चा हुआ वो भी अधिक दूध देता था। तो हमने ऐसे क्या करा, बहुत बार जब ऐसा रिपीटेशन करवाया, पुनरावृत्ति करवाई, तो हमने आगे जाके देखा कि गायें सिर्फ ऐसी पैदा हो रही हैं जो क्या दे रही हैं, अधिक दूध दे रही है। क्योंकि क्या हुआ, बार बार वही जीन आने की वजह से उनमें एक नयापन विकसित हो गया है, वो जीन प्रभावी हो चुका है। और कई बार तो ऐसा होगा कोई नई स्पीशीज बन जाएगी। हालात ऐसे हो जाएंगे कि दस बारह पीढ़ी के बाद अगर आप पुरानी वाली गाय जो है उसको किसी अभी जो बच्चा पैदा हुआ है उससे रिप्रोडक्शन करवाना चाहोगे तो वो नहीं करेगा, क्योंकि नई जाति में विकसित हो चुका है। जाति की परिभाषा हम दे चुके हैं पहले आई थिंक कई बार कि जाति उसको कहते हैं जो इंटरब्रीड कर सकती है, मतलब अगर दो एनिमल आपस में जनन कर सकते हैं तभी वो एक जाति के हैं। अगर उनका जनन बंद हो गया इसका मतलब वो जाति अलग हो गई है, वो जाति अलग हो गई है, चाहे वो पहले एक रही होंगी, उससे फर्क नहीं पड़ता। जैसे मैंने आपको वहाँ कहा कि भाई चिंपांजी और हम में रिप्रोडक्शन करवाना चाहोगे तो कांट बी पॉसिबल। चलो, तो ये बात समझ में आई। इसका एग्जाम्पल जो हमने किया है वो है ये, आपको बताती हूँ। इसी तरह ब्रोकली, ब्रोकली सभी ने देखी है, बड़ी फेमस है आजकल, भाई डाइट वाइट का जमाना है। पत्ता गोभी तो अभी मुंह बिगाड़ेंगे बच्चे हैं, पत्ता गोभी कौन खाता है, फूल गोभी के नाम पे भी मुंह बिगाड़ेंगे आदि। एक ही पूर्वज कॉलवर्ट के कृत्रिम चयन से विकसित हुए हैं, ये बात आपको नहीं पता है, मुझे पता है।
कि ये जो आप फूल गोभी, पत्ता गोभी, ये जो ब्रोकली ला रहे हैं आजकल, पास्ता वास्ता में डाल रहे हैं, बोलते हैं ये बहुत हेल्दी है, इसमें विटामिन सी बहुत मात्रा में होता है, ठीक है। तो ये तीनों जो है, चाहे वो ये ब्रोकली हो, चाहे ये पत्ता गोभी हो और चाहे ये फूल गोभी हो, ये तीनों एक ही पूर्वज, जो इनका पूर्वज कौन है, कॉलवर्ट। कॉलवर्ट कैसा था, ये दोनों कॉलवर्ट की ही स्पीशीज है, ये बता देती हूँ मैं आपको। ये क्या है, कॉलवर्ट। अब आप देख रहे हो एक कॉलवर्ट तो आपको दिख रहा होगा कुछ ऐसा पत्ता गोभी जैसा है ना, ये सब अलग अलग कॉलवर्ट की स्पीशीज है। कुछ कॉलवर्ट की स्पीशीज में पत्ते होते हैं, कुछ में ऐसे गोभी जैसे स्ट्रक्चर होते हैं, ये दिख रहे होंगे, कुछ में कांटे भी होते हैं, कुछ में लंबी पत्तियां होती है। तो हमने क्या किया, एक प्रकार के कॉलवर्ट को लेकर दूसरे प्रकार के कॉलवर्ट से रिप्रोडक्शन करवा दिया। अब ये एक ही जाति की है, भले ये दिख आपको अलग रही है, लेकिन इनके जीन सेम है, क्योंकि ये इंटरब्रीड कर पा रही है, मतलब क्या कर पा रही हैं, जनन कर पा रही है। लिया हमने और कॉम्बिनेशन बनाया तो हमें सबसे पहले कुछ ऐसा मिला होगा, ऐसा, जिसको हमने क्या नाम दे दिया, गोभी नाम दे दिया। फिर हमने एक पत्ते वाला लिया और दूसरा भी सेम पत्ते वाला लिया, फिर रिप्रोडक्शन करवाया तो हमें पत्ता गोभी मिल गई, एक नया तरह का सब्जी मिली। और आज आजकल जो फेमस है ऐसा ही, फिर हमने कोई दो स्पीशीज लेके फिर जनन करवा दिया तो हमें ब्रोकली मिल गई। तो हमने क्या किया, हमने किया ये कॉलवर्ट से क्या बना दिए, चार पांच प्रकार के सब्जियां बना दी। तो ये कैसा चयन है, ये कृत्रिम चयन है, क्योंकि ये हमने किया, प्रकृति ने नहीं किया। और हालात अब ऐसे हो गए कि इसको समझते हैं, एक बार आपको समझाती हूँ, इसी पे समझ लेते हैं कि हमने इनमें ही इंटरब्रीड करवा करवा के, मतलब ये एक ही जाति थे, क्योंकि ये क्या कर पा रहे थे, जनन कर पा रहे थे। आप बोलेंगे हमने जनन कैसे करवाया, तो हमने विधियां पढ़ी है ना, विपुंसन, परपरागण, ये सब हमने पढ़ा हुआ है, उन्हीं किसी जैसे मेंडल ने करवाया था, ठीक है। तो क्या किया, एक के परागकण लेके दूसरे के वर्तिकाग्र पे डाल दिया और इस तरह से हमने रिप्रोडक्शन करवाया। अब हालात ऐसे हुए कि हमने ये तीन स्पीशीज बना तो दी, लेकिन जनरेट जनरेशन टू जनरेशन, मतलब जैसे हमने फूल गोभी बनाई, फूल गोभी से नए फूल गोभी बनी होगी, फिर उससे नई फूल गोभी बनी होगी, फिर उससे नई फूल गोभी बनी होगी, ऐसे पीढ़ियां निकलती गई। अब ऐसा हुआ कि इस फूल गोभी को जब हमने इस कॉलवर्ट से रिप्रोडक्शन करवाना चाहा तो ये रिप्रोडक्शन किया ही नहीं। क्यों नहीं किया? क्योंकि पीढ़ी दर पीढ़ी इसमें जीन्स ऐसे चेंज होते गए कि अब ये कॉलवर्ट नहीं रही, इसके जीन बिल्कुल कॉलवर्ट से अपोजिट हो गए। मतलब पहले ये हुई विकसित इसी से है, लेकिन इसके जीन में ऐसे परिवर्तन हो चुके हैं कि ये अब कॉलवर्ट से रिप्रोडक्शन नहीं करेगी, जबकि बनी इसी से है। क्यों? क्योंकि इसका नई जाति में विकास हो चुका है। क्या हो चुका है? क्या हो चुका है? ये नई जाति बन गई, इसीलिए इसका साइंटिफिक नेम भी अलग है, ब्रेसिका, सॉरी ब्रेसिका तो सरसों का नाम है, ठीक है। तो जो है ब्रेसिका कोलरेसिया जो है वो, तो ये जो है नई जाति में विकसित हो चुकी है और अब कॉलवर्ट से जनन नहीं करेगी, ऐसे ये भी नहीं करेगी, ऐसे ये भी नहीं करेगी, क्योंकि ये सब क्या बन चुकी है अब, नई जातियां। ये कर क्या कर दिया हमने, हमने विकास कर दिया, एक पुराने पूर्वज से नई जातियों का विकास कर दिया। हमने बैठे बैठे कुछ सालों में एक नई जाति बना दी। तो जब मनुष्य ऐसा तुच्छ प्राणी कुछ सालों में एक कॉलवर्ड से इतनी सारी जातियां बना सकता है, तो भाई प्रकृति लाखों करोड़ों सालों में क्या जैव विकास नहीं कर सकती? कर सकती है। क्या वो एक पॉरीफेरा से एक इंसान नहीं बना सकती? बना सकती है। यही प्रमाण है। ऐसा ही और भी है हमारे पास एग्जाम्पल। ये देखो कबूतर, ये कबूतर सबने देखे होंगे जिसको पीजन कहते हैं, हालांकि रॉक पीजन कहते हैं, जिसका साइंटिफिक नेम क्या है, कोलंबा लीविया। इलेवेंथ क्लास सब याद करके आए हो ना, अभी इलेवेंथ वालों को सबको नाम याद करवा रही हूँ मैं, जरूरी है। कोलंबा लीविया इसका साइंटिफिक नेम है। ये हमने देखा, इसी में हमने एक कबूतर को दूसरे से जनन करवा के उसके जीन में ऐसे कुछ चेंज कर दिए कि हमने ऐसा कबूतर बना दिया। ये कौन है? ये है जैकोबिन या जैकोबिन। क्यों जैकोबिन है? इसके है ना यहाँ पे ऐसा बाल है बहुत बड़े बड़े, मुंह अंदर है दिख ही रहा होगा, और यहाँ पे ऐसे बाल है, तो इसको जैकोबिन नाम दे दिया। फिर इसी में अंदर ही अंदर हमने दूसरी कबूतर के साथ प्रजनन करके एक नया कबूतर बनाया जिसको हम कहते हैं फैंटेल। फैंटेल का मतलब इसकी जो टेल है वो कैसी है, फैन जैसी है, दिख रही होगी, तो इसको फैंटेल कहते हैं। ये इसी से विकसित हुए हैं, लेकिन शक्लें देखो, कौन कह दे ये इसकी औलादें या रही होंगी। लेकिन वही कहानी हुई कि हमने बनाया तो इससे था, लेकिन अब अगर हम इसके बच्चों को किसी रॉक पिजन के बच्चे से जनन करवाना चाहेंगे, कुछ नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वो नई जाति बन चुकी है, वो अपने आप को विकसित कर चुकी है कुछ ही सालों में, ठीक है। और ये भी कृत्रिम चयन का उदाहरण है, हमने बैठे बैठे बना दी यहाँ पे। तो क्या प्रकृति नहीं बना सकती? जरूर बना सकती है।
तो ये एक वो है। अगर मनुष्य अपने मनोरंजन और सुविधाओं के लिए कुछ सालों में नई किस्में बनाने में सफल हो सकता है तो क्या प्रकृति लाखों साल लेकर नई जाति का विकास नहीं कर सकती? ये सवाल है और इसका आंसर भी इसी में कर सकती है। कृत्रिम जैव चयन जैव विकास का प्रमाण है और यही हमें सिद्ध करता है कि जब कृत्रिम चयन हो सकता है तो प्रकृति भी चयन करेगी और नई जातियों का विकास करती है। ठीक है, ऐसा ही आप और एक एग्जाम्पल ले सकते हैं मच्छरों का, जो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है, वो आप नोटिस भी कर, करेंगे। देखो मच्छर जो है ना, हम पहले क्या लाते थे, मच्छरों को मारने के लिए डीडीटी का छिड़काव करते थे, और अभी भी आप मोर्टिन वगैरह जो भी लाते हो घर में, आप देखते हो उनसे कुछ नहीं होता। एक जमाना था जब मोर्टिन लगाते ही मच्छर, वो अभी भी ऐड फालतू ही है, ठीक है, कि मच्छरों मोर्टिन लगाओ मच्छर भगाओ, पहले भागते थे, अब नहीं भागते। आप मोर्टिन लगाओ उसके आसपास ही आपको मच्छर घूमता हुआ दिखाई, मैंने देखा है घूमता रहता है। और ऐसे डीडीटी भी, डीडीटी क्या है, dichloro diphenyl trichloro ethane, DDT की फुल फॉर्म, ठीक है। डीडीटी क्या करते थे, ऐसे छिड़कते थे रोड पे ताकि मच्छर मर जाए, लेकिन ना तो अब मच्छरों को डीडीटी से कोई फर्क पड़ता है, ना मोर्टिन वोर्टिन कछुआ छाप कुछ भी लगा दो नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि मच्छरों ने देखा कि भाई इन्वायरमेंट चेंज हो रहा है, हमारी जाति पर खतरा आ रखा है, तो उन्होंने प्रकृति के इस खतरे को देखते हुए अपने जीन्स में क्या कर लिया, चेंज कर दिया और प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न कर लिए। मतलब वो जो केमिकल्स हम डाल रहे थे डीडीटी, और वो, वो पहचान गए कि ये केमिकल है, और उन्होंने उनके जीन्स ऐसे डेवलप हो गए कि अब उनको रेजिस्टेंस हो गए हैं, वो उनके प्रति, उन केमिकल्स के प्रति उनको कोई असर नहीं होता, इसीलिए अब वो उनसे बेअसर हैं। तो ये भी क्या है, एक विकास ही है कि मच्छरों ने अपनी प्रतिरोधक क्षमता विकसित कर ली ऐसी केमिकल से, ताकि वो मरे ना, आगे से आगे सर्वाइव कर पाए। ये भी एक एग्जाम्पल आप लिख सकते हो। अब है औद्योगिक मलिनता, जिसको हम इंडस्ट्रियल मेलानिज्म कहते हैं। ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार आया हुआ है बोर्ड में। प्राकृतिक चयन के पक्ष में एक और सशक्त प्रमाण है, औद्योगिक मलिनता का उदाहरण है बिस्टन बिटुलेरिया। ये क्या है, एक मॉथ है जिसको हिंदी में शलभ कहते हैं। मॉथ होते हैं ना, लाइट में आते हैं, बटरफ्लाई जैसे दिखते हैं। अभी फोटो दिखाऊंगी मैं आपको। नामक शलभ इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति से पहले बहुतायत में पाए जाते थे या पाया जाता था। ये देखो, ये मॉथ है, सभी ने देखा होगा। अब ये दो तरह के मॉथ वहां पे रहते थे, एक तो थे वाइटिश और एक थे ब्लैकिश। अब आपकी बुक में कई जगह वाइटिश को ग्रे भी लिखा हुआ होगा, तो ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। ग्रे को वो वाइट को ग्रे बोल रहा है, ठीक है। वैसे जनरली बुक में वाइट ही लिखा हुआ है, लेकिन कहीं आपको ग्रे दिख जाए तो घबरा मत जाना। एक तो काला ही है, दूसरे को आप वाइट बोलो, ग्रे बोलो, जो भी बोलो। तो दो तरह के शलभ हुआ करते थे। कब? औद्योगिक क्रांति से पहले। अब औद्योगिक क्रांति कब हुई? तो औद्योगिक क्रांति जो है 1850 तक तो कुछ भी नहीं था।
अट्ठा 1920 के बाद शायद औद्योगिक क्रांति जो है वो स्टार्ट हुई है। तो 1850 तक के अगर हम बात करें, जब इंडस्ट्रियल एरिया इतना डेवलप नहीं होता, आपने सोशल पढ़ी होगी पुरानी कभी, कि इंडस्ट्री एरिया जो है वो 1850 के बाद 1920 से बनना शुरू हुआ, मतलब इंडस्ट्रियाँ बनी, फैक्ट्रियाँ बनी, ये सब कहानियाँ बाद में बनी, ठीक है, उससे पहले इतना सब कुछ डेवलप नहीं था। तो उस जगह पे ये जो वाइट वाले, जिसको ग्रे भी कह रहे हैं, वो वाले मौत बहुत ज़्यादा संख्या में थे और काले वाले मौत बहुत कम संख्या में थे। ऐसा क्यों? तो वो ऐसा इसलिए, पहले हम पढ़ लेते हैं फिर मैं आपको समझाती हूँ। इस शलभ का रंग स्लेटी, मैंने कहा था ना कहीं आपको ग्रे भी मिलेगा और कहीं आपको वाइट यानी सफेद भी लिखा हुआ मिल सकता है। इसी शलभ का एक उत्परिवर्तन काले रंग का था और बहुत कम संख्या में पाया जाता। काले वाला कम था और वाइट वाला या ग्रे वाला ज्यादा था। क्यों? क्योंकि वो प्रभावी था, प्रभावी उत्परिवर्तन था वाइट वाला, इसीलिए। जिसका नाम कार्बोनेरिया था, सिर्फ एक एलिल में सिलेटी रंग से भिन्न था। इसका सिर्फ एक जीन जो है, एलिल, जीन भी नहीं जी, एलिल तो पढ़ता है ना, हम पहले पढ़ के आ चुके हैं। तो एक एलिल फर्क होने की वजह से यह सफेद से कैसा हो रखा था, काला हो चुका था। तो उत्परिवर्तन स्पीशीज थी ये। देखो जरा इसको, <clears throat> पहले मैं आपको कहानी सुनाती हूँ फिर मैं आपको समझाऊंगी। देखो क्या होता था कि जब इंडस्ट्रियल एरिया डेवलप नहीं था तो पेड़ की छाल जो थी उस पे लाइकेन्स उगा करते थे। लाइकेन्स क्या है? लाइकेन्स जो है वो कवक और शैवाल का सहजीवन से बना हुआ जो है स्ट्रक्चर है, पादप है, है ना, सहजीवन से, जिसको एल्गी और फंजाई के सिम्बायोसिस से, ये तो हमें पता है। तो अब पेड़ है, पेड़ पे क्या उगा करते थे? लाइकेन्स उगा करते थे। लाइकेन्स जो थे वो ग्रे कलर के, भाई अब मौत को ग्रे बोलेंगे तो लाइकेन को भी ग्रे बोलना पड़ेगा, मौत को व्हाइट बोल रहे हो तो लाइकेन को भी व्हाइट। तो व्हाइट व्हाइट कलर के क्या ऐसे लाइकेन्स उगे रहते थे, जैसे यहाँ पे आपको दिख रहे हैं। अब दो तरह के मौत हैं हमारे पास, एक तो सफेद वाला, अब मैं एक ही बोलूंगी, बार बार ग्रे सफेद ऐसे नहीं बोलूंगी, सफेद वाला और दूसरा काला वाला। अगर ये व्हाइट कलर की छाल है, क्योंकि लाइकेन्स व्हाइट कलर का है, अब इसकी वजह से छाल कैसी हो रखी है, व्हाइट हो रखी है ऐसी, इस पे अगर व्हाइट वाला मॉथ बैठेगा तो क्या दिखेगा कि व्हाइट मॉथ बैठा हुआ है यहाँ पे? नहीं दिखेगा। उसी जगह अगर काला वाला आकर बैठ जाए ऐसे, तो हमें इजीली दिख जाएगा कि काला मॉथ बैठा हुआ। तो जो इसके शिकारी थे, जो पक्षी थे, जो इसको खाने वाले थे, वो क्या करते थे, जब भी मॉथ काला वाला यहाँ पे आके बैठता था तो दिख जाता था, तो वो उसको खा लेते थे। लेकिन व्हाइट वाला जब व्हाइट पे बैठता था तो उनको दिखता नहीं था। तो उस समय 90% 95% तो हमारे पास वाइट वाले मॉथ थे उस एरिया में, और 5% ही सिर्फ क्या थे, ब्लैक वाले। ये मैं जस्ट एक एग्जांपल दे रही हूँ भाई, ऊपर नीचे हो सकता है, हम तो जस्ट बात कर रहे हैं कि 90 से 90 भी हो सकता है, किसी बुक में आपको मिले कि 90% वाइट थे और 10% ब्लैक थे। जो भी हो, बात सिर्फ इतनी है कि ब्लैक वाले कम थे और वाइट वाले ज़्यादा थे, क्योंकि वाइट वालों को वो देख नहीं पाते थे पक्षी, तो उनको खाते नहीं थे, तो वाइट वालों की संख्या बहुत ज़्यादा थी। देखो यहाँ पे दिख रहा है, है ना, इस पे वाइट भी बैठा हुआ है लेकिन हमें दिख नहीं रहा, हमें सिर्फ ब्लैक दिख रहा है, तो उसको खा लेते थे। अब क्या हुआ, जैसे जैसे इंडस्ट्रियल बढ़ी, मतलब कारोबार बढ़ा, औद्योगिक चीज़ें बनी, तो वहाँ पे पॉल्यूशन होने लग गया, सल्फर निकलने लग गया, सल्फर डाइऑक्साइड निकलने लग गई। और सल्फर डाइऑक्साइड क्या है, पॉल्यूशन, प्रदूषित तत्व है, ठीक है, ये फैला। और अगर आपने लाइकेंस के बारे में एक खासियत सुनी होगी कि लाइकेंस ऐसी जगहों पर पाए जाते हैं जहाँ पे पॉल्यूशन नहीं होता है या कम होता है। जैसे ही पॉल्यूशन बढ़ता है लाइकेन मर जाते हैं। ये सिम्टम्स पढ़े होंगे जब आपने क्लास इलेवेंथ पढ़ी है या टेंथ में भी पढ़ा हो कभी कि लाइकेंस जो है वो क्या होते हैं, प्रदूषक का सूचक होते हैं। वो जहाँ पे भी पॉल्यूशन होता है वहाँ पे लाइकेंस अपने आप मरने लग जाएंगे। तो पॉल्यूशन हुआ तो लाइकेंस क्या हो गए, धीरे धीरे मरने लग गए, तो ये सारे लाइकेंस हट गए वाइट वाले। अब पेड़ की नॉर्मल छाल दिखने लग गई जो कि ग्रेइश ब्लैक कलर की होती है, है ना, वहां के पेड़। प्लस सल्फर भी उस पर जमा होने लग गया, ये सल्फर डाइऑक्साइड भी आ रही है, वो भी क्या हो रही है, पेड़ों के तनों पर जमा हो रही है, जिसकी वजह से पेड़ों का रंग जो है वो काला सा हो गया। अब काला हो गया तो जब व्हाइट वाला मौत इस पर आके बैठता तो इसके शिकारियों को दिख जाता, काला वाला जब बैठता, यहाँ पे बैठा हुआ है काला वाला, वो नहीं दिखता, तो फायदा किसको होगा, काले को। अब किसकी मौत आई हुई है, व्हाइट वाले की। सबके दिन आते हैं, है ना, वो डायलॉग सुना है ना, तो अब इसके दिन आ गए हैं। तो अब क्या हुआ, व्हाइट वालों की मौत आ गई, तो अब वो जो पक्षी थे वो व्हाइट व्हाइट को खाने लग गए और ब्लैक वाला बच गया, उसकी तो लॉटरी लग गई, ठीक है। तो क्या सीन हुआ, अब 5% ही व्हाइट बचे कुछ सालों बाद, कुछ साल मतलब वही पचास, दस बीस साल मान लो, दस बीस साल बाद पाँच बचे और 95 हो गए ब्लैक, क्योंकि ये जनन करने लगे। भाई जब व्हाइट वाले रहे ही नहीं तो जनन कौन करेगा, संख्या में कम हो गए, और ब्लैक वाले रह रहे हैं तो वो आराम से जनन कर रहे हैं और संख्या में वृद्धि कर रहे हैं। तो ये कहानी पलट गई। एक ऐसा भी, इसको भी देख लो भाई, यहाँ पे भी देखो, ये जो ब्लैक है और ये ग्रे है लकड़ी के कलर का, तो ये ग्रे वाला उनको नहीं दिखेगा, ब्लैक दिखेगा तो ब्लैक ब्लैक को खाएंगे। फिर दूसरी कंडीशन भी देख लो, ये व्हाइट वाला देखो अलग ही चमक रहा है, ये इसके कलर का है, ऐसा सब जगह हुआ, बहुत जगह हुआ, हम सिर्फ एक एग्जाम्पल ले रहे हैं। तो इसको क्या बोलते हैं? इंडस्ट्रियल मेलानिज्म। मेलानिज्म बताया था ना आपको, मेलानिन हार्मोन होता है जिसकी वजह से एंजाइम होता है, जिसकी वजह से प्रोटीन होता है। वैसे तो जनरली जो मेलानिन प्रोटीन होता है उसकी वजह से हमारी स्किन का कलर और कई एनिमल्स की स्किन का कलर आता है। जितना मेलानिन ज़्यादा होगा हमारी स्किन का कलर उतना ही डार्क होगा, और जितना कम होगा हम उतने गोरे होंगे। ठीक है, ये बात हम पहले कर चुके हैं मेंडल वाले चैप्टर में। तो ये कहानी हो गई इनके साथ। लेकिन 200 वर्षों के सफर में कार्बोनिलिज्म शलभों की समष्टि 90% हो गई। मैंने आपको कहा कई जगह बुक में आपको क्या मिलेगा, 90%, कि वाइट वाले 10% रह गए और 90 जो ब्लैक वाले थे वो कैसे हो गए, काले वाले, जिनको हम क्या बोल रहे थे, कार्बोनेरिया बोल रहे थे। औद्योगिक क्रांति से पहले वृक्षों के तने सलेटी रंग के थे। यही जो मैंने आपसे कहानी बोली वो यहाँ लिखी हुई है। गंदले सलेटी रंग के यह कीट सलेटी रंग के लाइकेंस की पृष्ठभूमि पर आसानी से छिपे रहते थे। कीट भक्षी इस समान पृष्ठभूमि कैमोफ्लेज। अब ये कैमोफ्लेज क्या है? जीवों द्वारा अपने पर्यावरण के हिसाब से कुछ ऐसे लक्षण और रंग परिवर्तन किया जाता है ताकि वे अपने परभक्षियों से बच पाएं, ऐसी संरचनाओं को क्लेमोफेज कहते हैं। ठीक है, ये पढ़ोगे आप बीएससी में, बहुत सारे टाइप के क्लेमोफेज होते हैं। कई प-, कई जीव अपने रंग में परिवर्तन कर लेते हैं, कई अपने आकार में परिवर्तन कर लेते हैं। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल बताती हूँ, कभी आपने सुना हो स्टिक बटरफ्लाई जिसको कहते हैं। स्टिक बटरफ्लाई है ना, होती वो बटरफ्लाई है लेकिन ऐसा लगता है लकड़ी है, ऐसी लकड़ी जैसी दिखती है वो ऐसी। तो उसने अपने आप में क्या कर रखा है, कैमोफ्लेज कर रखा है, मतलब उसने अपने आकार को ऐसे परिवर्तित कर रखा है कि अगर वो पेड़ पर बैठे या पौधे पर बैठे तो उसके दुश्मनों को ऐसा लगेगा कि ये तो लकड़ी है ग्रीन कलर की, या भूरे भूरे वाले भी होते हैं, ग्रीन वाले भी होते हैं, तो वो उसको पहचान नहीं पाएंगे और खा नहीं पाएंगे। तो ये होता है कैमोफ्लेज, अपने वातावरण के हिसाब से अपने आप को बचाने के लिए जो चेंजेस करते हैं। जैसे गिरगिट आपने सुना होगा, रंग बदल देता है, जहाँ पे बैठता है वैसा हो जाता है, क्यों? ताकि उसके उसको दुश्मन जो उसको खाने वाले हैं वो देख नहीं पाए। वो भी कैमोफ्लेज का उदाहरण है। ऐसे ही, अ, कुछ सांप ऐसे होते हैं, उनके दोनों तरफ ऐसी संरचनाएं बनी होती है, जैसे लगता है कि दो तरफ मुंह है उसके। तो जो दुश्मन होता है ना, सांप भाई डंक जहरीला होता है, विष मारेगा, तो दुश्मन को पता ही नहीं चलता जो उसको खाने वाला है, जैसे चील है या बाज है, वही खाएंगे सांप तो। तो चील या बाज जब जाते हैं तो वो पहले देखते हैं उसका मुंह किधर है ताकि पीछे से अटैक करे, लेकिन उसके दोनों तरफ एक जैसी संरचनाएं दिख रही होती है तो उनको पता ही नहीं चलता है मुंह किधर है, पता चले इधर से जाए इधर मार दे, इधर मुंह समझे तो इधर मार दे। तो इस सब चीज़ों को क्या बोलते हैं, केमोफ्लेज बोलते हैं। ऐसे ही एक मछली, अ, एक बटरफ्लाई होती है, वो भी ऐसी होती है, मतलब उसके पंख ही ऐसे होते हैं आपको पता ही नहीं चलेगा उसका मुंह किधर है।
ऐसे जैसे बटरफ्लाई की हमें मुंह कहाँ है ये कैसे पता चलता है, उसके एंटीना से। भाई इसके पीछे भी एंटीना होते हैं, इसके आगे भी एंटीना होते हैं, पता ही नहीं चलता इसका मुंह किधर है जब तक आप उसको गौर से उसकी आंखें नहीं देखोगे। तो ये सब कीमोफ्लेज के अंदर आते हैं या कैमोफ्लेज के, रंग परिवर्तन कर देते हैं, अनुकूलन कर लेते हैं अपने आप में, के कारण इन्हें देख नहीं पाते। तो इन शलभ ने भी क्या कर रखा था, मॉथ ने ये क्या कर रखा था, कैमोफ्लेज कर रखा था। अंततः यह कीट शिकार से बच जाते थे, लेकिन काले रंग के कार्बोनेरिया शलभ कीट भक्षियों का, कीट भक्षियों मतलब कीट खाने वाले को आसानी से शिकार बन जाते थे। अंत उनकी समष्टि में आवृत्ति में कमी हो रही थी। ये तो पहले वाला केस हो गया। कब? जब औद्योगिक क्रांति नहीं हुई थी। अब जब औद्योगिक क्रांति हुई, जो मैंने आपको ईयर बताया कि 1920 के बाद या 1920 से, तब क्या हुआ, केस उल्टा हो गया कि वही इनकी तो क्या बच गई, काले वालों की तो 90% हो गई और सफेद वालों की कम हो गई, ठीक है, क्योंकि पॉल्यूशन बढ़ गया, जो मैंने आपको अभी जस्ट कहानी सुनाई। बस यही है औद्योगिक मेलानिज्म, और ये इंपॉर्टेंट है, आप इस पे चाहे तो स्टार मार्क लगा लीजिए क्योंकि कई बार इसको पूछा हुआ है, ठीक है। चलिए, तो इसी के साथ आज का जो हमारा टॉपिक है वो ख़त्म होता है, और दो टॉपिक पढ़े हमने, कृत्रिम चयन और औद्योगिक मेलानिज्म। अभी और भी एविडेंस है जैव विकास के जो मैं पढ़ने बाकी है, उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट है जैसे समजात अंग समवर्ती अंग, तो वो हम लेकर आएंगे अगले वीडियो में।